सभी को मेरा नमस्कार। साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। साथियों, बहुत बड़ी अपडेट लेके आए हैं आपके लिए। आप सभी को पता है पंचायत चुनाव काफ़ी समय से नहीं हुए हैं, उन्हीं से रिलेटेड ये सूचना है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, दैनिक सवेरा की ये कटिंग है अखबार की। हरियाणा पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव की घोषणा तीन अक्टूबर को होगी, तीस अक्टूबर को पहला चुनाव संभव, यानी तीन अक्टूबर को पंचायती चुनाव की घोषणा होने वाली है। साथियों, आपका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है और तीस अक्टूबर को पहला चुनाव संभव। चार चरणों में होंगे चुनाव, दस दिन में पूरा होगा मतदान, यानी जो पंचायती चुनाव है वो चार चरणों में होंगे, दस दिन में पूरा होगा मतदान, यानी दस दिन में मतदान हो जाएगा। हर खंड में चार बार मतदान होगा। उसके बाद साथियों, और जानकारी मैं एक बार दिखा देता हूँ। प्रदेश सरकार ने राज्य चुनाव आयोग को भेजी सूचना, सभी स्तर की सीटों सीटें आरक्षित हो चुकी है, यानी जो ड्रा किए जाने थे वो कंप्लीट हो गए हैं साथियों। तो प्रदेश सरकार ने राज्य चुनाव आयोग को चिट्ठी लिख दी है। हिसार जिले में आदमपुर पंचायत, आदमपुर पंचायत समिति और जिला परिषद हिसार में ड्रा सात अक्टूबर तक हो जाएगा, यानी सात अक्टूबर तक जो हिसार आदमपुर में ये ड्रा कंप्लीट हो जाएंगे। पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव का यह हो सकता है शेड्यूल, तो पूरा शेड्यूल दिया गया है साथियों कि किस किस डेट को चुनाव हो सकते हैं। दैनिक सवेरा की गणना के मुताबिक अगर तीन अक्टूबर को राज्य चुनाव आयुक्त पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव की घोषणा करते हैं तो इसका पैंतीस दिन का शेड्यूल हो सकता है। आयुक्त की घोषणा के बाद जिला आयुक्त नोटिस जारी करेंगे, जिसके लिए पाँच दिन का कार्य दिवस के होने चाहिए। इस तरह से पाँच दिन आठ अक्टूबर तक पूरे होते हैं। रविवार की छुट्टी नौ अक्टूबर को होगी। इस तरह दस अक्टूबर से नामांकन पत्र भरे जा सकते हैं, यानी जो एक अनुमान है दस तारीख से नामांकन पत्र भरने शुरू हो जाएंगे। नामांकन पत्र के लिए कम से कम पाँच कार्य दिवस की आवश्यकता होती है। इस तरह चौदह अक्टूबर शुक्रवार तक नामांकन पत्र भरे जा सकते हैं। अगले दिन पंद्रह अक्टूबर को नामांकन पत्रों को की जांच हो सकती है। सोलह अक्टूबर को रविवार के कारण छुट्टी होगी। सत्रह अक्टूबर की को नामांकन का नामांकन वापस लिए जा सकते हैं, यानी सत्रह अक्टूबर तक नामांकन वापस ले सकते हैं उम्मीदवार। उसी दिन दोपहर तीन बजे उम्मीदवारों की फाइनल सूची जारी हो जाएगी और उन्हें चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिए जाएंगे, यानी उसके बाद चुनाव चिन्ह आवंटित कर कर दिए जाएंगे। चूँकि पद पंच पद के लिए चुनाव मतपत्र होते हैं, यानी जो पंच का चुनाव होता है वो मतपत्र के हिसाब से होता है साथियों, इसलिए इन मतपत्रों की प्रिंटिंग कम से कम 10 से 12 दिनों में हो जाएगी। संभावना है कि पहले चरण का चुनाव 30 अक्टूबर रविवार को हो सकता है, बीच में दो दिन की गैप रहेगा। दूसरे चरण का चुनाव तीन नवंबर को, तीसरे चरण का चुनाव छः नवंबर को और चौथे चरण का जो चुनाव है नौ नवंबर को हो सकता है। दो दिन बाद मतगणना ग्यारह नवंबर को हो सकती है। दैनिक सवेरा की गणना में जो भी तिथियाँ दी गई है उनमें से ऊपर नीचे भी हो सकता है। तो साथियों, ये एक शेड्यूल सा बताया मैंने, इस प्रकार से पंचायत चुनाव चार चरणों में होंगे। उसके बाद एक और स्टेटमेंट आपको दिखा देते हैं। पंचायती चुनाव की सोमवार को घोषणा हो होने जा रही है। राज्य चुनाव आयोग के चुनाव आयुक्त धनपत सिंह चंडीगढ़ में इसकी घोषणा करेंगे। इस बार सूबे में इकहत्तर हज़ार सात सौ इकतालीस पदों का चुनाव होने हैं। राज्य में पहली बार चुनाव आयोग ईसी यानी चार चरणों में पंचायत चुनाव कराने जा रहा है, यानी अब की बार पहली बार चार चरणों में चुनाव होने वाले। राज्य चुनाव आयोग की हिदायतों के अनुसार मतदान पार्टी में चार अधिकारी शामिल होंगे, जिसमें एक पीठासीन अधिकारी तथा तीन मतदान अधिकारी होंगे, ताकि शांतिपूर्वक ढंग से चुनाव करवाए जा सकें। इसके लिए संबंधित अधिकारियों की ड्यूटी लगाई जाएगी, जिन्हें निष्पक्षता से मतदान करवाना होगा। मतदान केंद्रों की स्थापना करने से पहले उनको पहचान भी की जाएगी, ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि वे मतदान केंद्र मतगणना के लिए उचित है या नहीं। मतगणना के लिए समुचित व्यवस्था की जाएगी। जहां जरूरी होगा उन मतदान केंद्रों की बैरिकेड बैरिकेडिंग भी की जाएगी। पहली बार बीसी को मिलेगा पंचायत में प्रतिनिधित्व। पंचायतों में पहली बार बीसी वर्ग को आरक्षण के साथ प्रतिनिधित्व मिलेगा। वैसे तो जिन गांवों में बीसी वर्ग की आबादी ज़्यादा है वहां पर इस वर्ग के सरपंच बनते रहे हैं, लेकिन इस बार जहां पर सामान्य वर्ग की आबादी ज़्यादा है वहां पर भी चार गांव में इस बार बीसी वर्ग के सरपंच बनेंगे। बहादुरगढ़ खंड के चौवालीस गांव में से चार गांव ऐसे रहेंगे जहां बीसी वर्ग के ही सरपंच होंगे। इससे बीसी वर्ग में उत्साह भी देखा जा सकता है। तो साथियों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। इससे रिलेटेड यदि कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथियों, आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद आपका।